हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आपका अपना चैनल SHAPERS EDUCATION। मैं आपका दोस्त, आपका मेंटोर CA Mohit Taparia, आप अपना बड़ा भाई समझिए मुझे। आज मैं आया हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट सा टॉपिक लेके। ये स्पेसिफिक वीडियो है 12th स्टैंडर्ड CBSE वाले बच्चों के लिए, जो बच्चे चाहते हैं कि किस तरह से 12th स्टैंडर्ड के अंदर Accounts की नैया पार लगा, या सर कुछ तरीका बताओ कि 80 मार्क में से कैसे Accounts में पहले 60 मार्क हम स्कोर कर सकते हैं। तो मैं आपको आज वो तरीका बता रहा हूं। सर ट्रस्ट मी, आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि आप Accounts का पूरा सिलेबस करिए। अगर आपकी हवा टाइट है, अगर आपकी लगी पड़ी है भैया और आपको समझ में नहीं आ रहा है कैसे Accounts में 60 मार्क्स लेके आए 80 में से एटलीस्ट 15-20 मार्क्स तो स्कूल वाले दे ही देते हैं इंटरनल्स के अंदर, राइट। तो मतलब अगर आप चाहें तो थोड़ी सी स्मार्टनेस से, थोड़ी सी समझदारी से Accounts में 100 में से 80 मार्क 100% श्योर शॉट ला सकते हैं, बहुत ही अच्छी मैजिकल ट्रिक के साथ में। तो चलिए आज मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें सिखाने वाला हूं कि Accounts का प्रिपरेशन किस तरीके से करना है। हम सबको पता है कि जब हम बात करते हैं Accounts की, हमारे पास Accounts में 3 वॉल्यूम होती है टीएस ग्रेवाल के हिसाब से। टीएस ग्रेवाल के हिसाब से वी हैव 3 वॉल्यूम्स बेसिकली, जिसके अंदर वॉल्यूम 1 जो होती है वो होती है पूरी की पूरी पार्टनरशिप की, जहां पे पार्टनरशिप के सारे के सारे चैप्टर्स आते हैं। वॉल्यूम 2 जो होती है वो है बेसिकली कंपनी Accounts के, जिसके अंदर वैसे तो दो ही चैप्टर्स दिखते हैं। पहला चैप्टर दिखता है आपको शेयर कैपिटल का और दूसरा चैप्टर आपको दिखता है डिबेंचर्स का। बट जिन लोगों ने अगर बुक को अच्छे से देखा होगा तो पता चलेगा इस बुक में लास्ट में अपेंडिक्स में एक एडिशनल चैप्टर है जो इस साल 12th CBSE में ऐड किया गया है, जिस एडिशनल चैप्टर का नाम है comparative and common size statement. ये चैप्टर इस वॉल्यूम के पीछे दिया हुआ है, comparative and common size statement, ये इस पर्टिकुलर वॉल्यूम के एंड में अपेंडिक्स में दिया हुआ रहेगा। ये चैप्टर भी वॉल्यूम 2 का हिस्सा फिलहाल हम बनाते हैं। और लास्ट आती है वॉल्यूम 3। अब वॉल्यूम 3 के अंदर वैसे तो कहने के लिए 4 ही चैप्टर्स है, जैसे देखो तो 3 ही चैप्टर्स है। पहला चैप्टर हो गया फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाला, दूसरा चैप्टर हो जाता है अकाउंटिंग रेशियोज वाला, और तीसरा चैप्टर हो जाता है कैश फ्लो। तो अगर समझदारी से देखें तो इसमें 3 ही टॉपिक है। अब मैं आपको बता रहा हूं आप क्या मैजिक करके आपके Accounts में 100 में से 80 मार्क बुक कर सकते हैं। बट ध्यान रखना, पहला आपका सबसे इंपॉर्टेंट काम रहेगा स्कूल में किसी भी तरीके से 20 में से 20 मार्क लाने की कोशिश करिए, टीचर्स को पटा के रखिए, अपने प्रोजेक्ट्स टाइम पे सबमिट करिए, स्कूल के एग्जाम्स मिस मत करिए। तो मैक्सिमम स्कूल्स आपको आराम से वाइवा के दौरान अच्छे तरह से बिहेव करिए, एक्सटर्नल्स के सामने अच्छे से प्रेजेंटेबल रहिए। सो आई एम श्योर आपको 20 में से 18-19 मार्क्स स्कूल वाले दिलवा देंगे, एक्सटर्नल देके जाएंगे आपको। अब हम बात करते हैं बाकी 80 में से कैसे 60 मार्क लाने हैं उसकी।
आपके लिए इन तीनों में से सबसे इंपॉर्टेंट बुक आपका भगवान है, ये वाली वॉल्यूम सर, ये वाली वॉल्यूम, ये वॉल्यूम आपका भगवान है। ये वॉल्यूम आपके एग्जाम में करीबन करीबन 30 मार्क कैरी करेगी सर, ट्रस्ट मी। ये दो चैप्टर सिर्फ 24 मार्क के आते हैं। ये चैप्टर करीबन करीबन 4 से 5 मार्क का आता है, 4 मार्क का एक कंपलसरी सम आएगा ही, एक आधा कुछ एमसीक्यू में पूछ लेते हैं। तो सिर्फ ये अकेली वॉल्यूम आपको बोर्ड एग्जाम्स के अंदर 30 मार्क्स इजीली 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 हंसते खेलते दिलवा सकती है। तो जो लोग भी अपने Accounts का रिवीजन स्टार्ट कर रहे हैं, ध्यान देना कि आपको सबसे पहले ये पर्टिकुलर चैप्टर्स करने हैं। आपको शेयर कैपिटल करना है, आपको डिबेंचर्स करना है, आपको कंपैरेटिव कॉमन सेंस स्टेटमेंट करना है। एक तरीके से टीएस का वॉल्यूम नंबर 2 आपको पूरा खत्म करना है। ये वॉल्यूम के 3 चैप्टर्स आपको बोर्ड एग्जाम में पास होने की गारंटी दिलवा देते हैं कि भैया तुम पास तो हो गए, अब आगे की मेहनत चालू करो। तो जिन बच्चों को सिर्फ पास होने का डर है, ये 3 चैप्टर्स आपके लिए भगवान है। इन 3 चैप्टर्स को सबसे पहले करना है। तो जो भी मेरे भाई लोग, जो भी मेरी बहनें अभी पढ़ने के लिए बैठ रही है, उनका सबसे पहला काम रहेगा आपके नियरेस्ट एग्जाम में जरूरी नहीं है आप सारा सिलेबस करो, आप सबसे पहले वो टॉपिक्स करो जो मैं आज आपको बता रहा हूं, जिसमें आपको सबसे पहला टॉपिक करना है ये वाला। उसके बाद में सेकंड आपको सिर्फ वॉल्यूम 2 का एक चैप्टर, सॉरी वॉल्यूम 3 का एक चैप्टर करना है, जिसका नाम है फाइनेंशियल स्टेटमेंट। ये चैप्टर भी करीबन करीबन 4 टू 5 मार्क का आपके एग्जाम में रहेगा, राइट। चलो इतना सा आप कर लो, आपके 35 मार्क बुक हो गए। गाइज मैं आपको अभी से बता रहा हूं, ये दोनों चैप्टर्स तो करना ही मत। इनफैक्ट ये चैप्टर तो आप छोड़ देना, अगर आपको 100 में से 100 लाने के आपको सपने नहीं है तो ये चैप्टर छोड़ देना। 4 मार्क का चैप्टर आएगा, उसके लिए आपको इतने सारे क्वेश्चंस, इतने सारे फॉर्मूलेज याद करने जो बहुत डिफिकल्ट है। तो this is not the right time. अगर आपका Accounts का सिलेबस अभी भी पेंडिंग है, अगर आपको Accounts में इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, ये चैप्टर को ड्रॉप कर दो। ट्रस्ट मी, इस चैप्टर में जितनी मेहनत दोगे उतने में मैं आपको और अच्छे मार्क्स दिला सकता हूँ। उसके बाद में जो Accounts में 10 मार्क कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार है, आप ये वाला चैप्टर भी छोड़ सकते हो फॉर द टाइम बीइंग। मैं फिर आपको बताऊंगा इसके कौन से कौन से इलस्ट्रेशंस हमें करने हैं। फॉर द टाइम बीइंग आप ये छोड़ दो। मतलब अगर आपने ये दो चैप्टर्स छोड़े तो आप अपना 10 मार्क का पोर्शन छोड़ के जाओगे, मतलब आपका पेपर आपके लिए 70 मार्क्स का है। अब आपको 70 में से 60 लाने हैं, राइट। एक बार के लिए इस एग्जाम्स के लिए जिसके भी दिसंबर जैन के अंदर प्रीलिम्स या प्री बोर्ड्स है, आप एक बार के लिए दो चैप्टर्स को ड्रॉप कर दो। आप पहले 70 में से 60 लाने की तैयारी कर लो। चलो, तो हमने 1 2 और इतना किया, 30 और 5, यहाँ पे 35 मार्क हमारे फिक्स हो गए। बट सर आपने तो वादा किया था आप 60 मार्क की तैयारी बताओगे, तो भैया मैं जा कर रहा हूं, बता रहा हूं आपको, सुनते रहिए। इसके बाद में हमारा वॉल्यूम 1, वॉल्यूम 1 के अंदर सबसे पहले आप करिए chapter number 1, chapter number 2, chapter number 3, जो हो गया बेसिक हो गया, ये हो गया इंट्रोडक्शन चैप्टर, ये वाला चैप्टर हो गया गुडविल वाला चैप्टर, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, ये चैप्टर हो गया change in profit sharing ratio वाला, ठीक है, इतना पहले आप कर लो। ये तीन होने के बाद में आप आ जाओ डिसोल्यूशन के अंदर। डिसोल्यूशन के अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ जनरल एंट्रीज करनी है, क्योंकि डिसोल्यूशन में मैक्सिमम टाइम जनरल एंट्रीज ही पूछी गई है। इतना कर लो। अगर आपने एक, दो, तीन और ये चौथा टॉपिक कर लिया तो आपके 25 मार्क और फिक्स हो गए, मतलब 35 प्लस 25 आपके 60 मार्क यहाँ पे आ जाते हैं। लगभग 55 भी हो सकते हैं, 60 भी हो सकते हैं। आप 55 पकड़ के चलो कि 55 मार्क की तैयारी मैंने आपको यहाँ पे करवा दी। अब बचे खाली दो चैप्टर्स वॉल्यूम 1 के, जिसमें सबसे पहला चैप्टर है एडमिशन और दूसरा चैप्टर है रिटायरमेंट एंड डेथ। अगर आपको दोनों में से एक ही चैप्टर करना है तो ये वाला करना, क्योंकि एडमिशन हमेशा ऑप्शन में आया है रिटायरमेंट के साथ में, ये हमेशा ऑप्शन में रहा है। तो अगर आप एक बार के लिए एडमिशन छोड़ भी दोगे तो भी चलेगा, आप रिटायरमेंट डेथ कर लो, आप पूरा 70 मार्क का पेपर अटेम्प्ट करके आ सकते हो, ट्रस्ट मी। और 70 में से आपको 60 मार्क लाने हैं, मतलब मैंने थोड़ी आपकी गलती की भी गुंजाइश छोड़ी है। तो ये होना चाहिए आपका लेआउट प्लान। फिर से देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले वॉल्यूम 2 के शेयर कैपिटल, डिबेंचर्स और कॉमन साइज स्टेटमेंट। उसके बाद में वॉल्यूम 1 का सिर्फ एक चैप्टर फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जो कि रटना है आपको, बैलेंस शीट है, याद करनी है आपको, दैट्स इट. इतना आपका काम हो गया, आपके 35 मार्क आ गए। आराम से धीरे धीरे पढ़ना स्टार्ट करो वॉल्यूम 1। वॉल्यूम 1 के चैप्टर नंबर 1 2 3 बच्चे बच्चे को आते हैं भैया। हाँ, वॉल्यूम 1 में कभी कभार फर्स्ट चैप्टर में थोड़ा पास एडजस्टमेंट आपको परेशान करता है, थोड़ी सी प्रैक्टिस करना हो जाएगा यार, बड़ी बात नहीं है। तो सबसे पहला काम है वॉल्यूम 1 पार्टनरशिप के चैप्टर नंबर 1 2 3 ये चैप्टर्स करो, डिसोल्यूशन की जनरल एंट्रीज कर दो। टीएस के अंदर 1 से 13 या 14 इलस्ट्रेशंस तक की जनरल एंट्रीज है, उतनी लगभग एक्सरसाइज है, बस उसकी प्रैक्टिस कर लो, खत्म हो गई बात भैया। 28 सम करोगे आपको डिसोल्यूशन के मार्क्स कंपलसरी मिल जाएंगे। उसके बाद में सिर्फ 2 चैप्टर बचे, रिटायरमेंट डेथ, वो कर लो। एडमिशन अगर आप इस एग्जाम्स के लिए छोड़ के जाना चाहते हो तो चले जाओ, बड़ा रिस्क नहीं है, बहुत ही कैलकुलेटिव रिस्क है। इतना छोड़ने के बावजूद, मतलब मैंने आपको 3 बड़े-बड़े चैप्टर छोड़ने को कहे हैं। पहला मैंने कहा है कैश फ्लो छोड़ने को, दूसरा मैंने कहा है अकाउंटिंग रेशियो छोड़ने को, तीसरा मैंने कहा है एडमिशन छोड़ने को। ये 3 चैप्टर छोड़ने के बाद भी आप अपने बोर्ड एग्जाम्स के अंदर 70 मार्क ला सकते हो फॉर श्योर। और मैं ये बात जानता हूं कि आप ये 10 पूरे छोड़ोगे नहीं, आप इनमें भी कुछ ना कुछ अटेम्प्ट करके आओगे। अकाउंटिंग रेशियो के कुछ फॉर्मूलेज आपको आते हैं, जैसे कि करंट रेशियो, लिक्विड रेशियो हमें आते हैं, वो तो हम टिकाई देंगे यार। जीपी रेशियो, एनपी रेशियो हमें आते हैं, वो भी हम लिख देंगे। तो अगर थोड़ा बहुत भी लिख के आए तो 70 से ज्यादा भी आप ला सकते हो। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा इस एग्जाम में ये 3 चैप्टर छोड़ो, 70 मार्क की प्रिपरेशन करो और टारगेट रखो 70 में से 60 लाने का। इतना अगर आपको आ गया है तो जरूर से कमेंट में आके मुझे वाहवाही देके जाना, आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिएगा।